और जब कार्द कर्म संपन हो जागा 22 को उसके बाद हम देश के लोगों को दर्शन के लिए बुला रहे हैं और इनुटेम पुझे साथ दिया था उनको भी और हमारे कार्द करता को भी लोग कहते थे कि मंदिर भव्य बनाएंगे तारिख नहीं बताएंगे इसलिए घर घर घ में बिराजमान हो करके आपके संकल्प के कारण से जो सिद्धी हुई है उसका धर्शन करिए और अपने संकल्प को पूरा करिए यही कहने के लिए हम लोगी मंत्रत दे रहे हैं नमस्कार मेरे साथ है कामेश्वर चौपाल जी जी हां वही कामेश्वर चौपाल जी है जिनोहने राम जनमभूमी के सीला न्यास को लेकर पहली इंट रखने का कार किया था हम बात करेंगे राम लाला के उद्धाटन कारिकरम को लेकर एक सब्द में कहें तो जब कांज शुवा था संघर्ष का तब राम काम में लगे हुए लोगों का उपिक्षा होता था समाज में त्रिशकार भी अस्थान अस्थान पर लोग करते थे और आज सत्कार का समय है जो भी व्यक्ति राम काम में लगे थे उस समय उनको गौँ में लोग बंदन करता है स्वागत करता है कि आप लोगों ने ब्राही स्रश्ट काम किया और अयोध्या में परफुराम अपने जल्म अस्थान पर में भव्य और दिव्य मंदिर में विराज मान होंगे कि आप सभों के ही संगर्ष और तब के कारण से संभव हो सका है यह परिवर्तन हुआ है कि अब लोग तिरसकार से सतकार की दिशा में कारिकर्टा को भी देख रहे हैं समाजीक चेत्ना भी जागरे धुआ है तब समाज जाती की बात करते थी अगेना पिष्रा की बात करते थे, ऊच नीच की बात करते थे. जो चांटान के तरह हिंदू समाज एक साथ खड़ा है. एक साथ एक स्वर में बोलने के लिए लोग तयार हैं कि हम राम के हैं और राम हमारे हैं अज़ो दियारी चल रही है कि हम 22 तारीको भवान का प्रान प्रतिष्टा होगा उसमें 10 करोर परिवार को हम लोग की ओर से निमंत्रन जा रहा है 22 तारीको जो कार्जकरम है वो प्रान प्रतिष्टा का है उसमें संतों को बोलाया गया है, अचार्जों को बोलाया गया है कुछ हिजाजवान भी उसमें रहेंगे और देश के अंदर ब्यक्तिगंत गुनों के कारण जिरों ने देश का मान, सम्मान और स्वाभिमान बढाया है ऐसे कुछ महापुरुसों को बुलाया गिया है और जब कार्जकर्म संपन हो जागा 22 को उसके बाद हम देश के लोगों को दर्शन के लिए बुला रहे हैं और यहोंटे मुझे साथ दिया था उनको भी और हमारे कार्जकर्ता को भी लोग कहते थे कि मंदिर भव्य बनाएंगे, तारिख नहीं बताएंगे इसलिए घर घर घूस करके हम लोग बता रहे हैं कि यह मंदिर भी बन गया है, तारिख भी बता रहे हैं आप चलिए अजोद्या परवुराम को उस भव्य और दिव्य मंदिर में बिराजमान हो करके आपके संकल्प के कारण से जो सिद्धी हुई है उसका दर्शन करिए और अपने संकल्प को पूरा करिए यही कहने के लिए हम लोग निमंत्रन दे रहे हैं अब मुक मंत्रिनी पिस्कुमार और लालू जी कहां भी निमंत्रन देने को क्या रूलता थी इस बात थी और यह जो भी से बार बार मुक मंद्री जी का उठता है मैंने पहले बताया कि बाइस के कार्जक्रम सुद्ध करके अनुस्ठान का कार्जक्रम है उसमें आचार्ज, संत और कुछ ऐसे गन्यवाने लोग बुलाए गए हैं जिनका सुरक्षा से संबंध है अब सुरक्षा के कारणों से अजुध्या में अब उनको छोटा कस्वा है संभाल नहीं सकते लेकिन हम जब सब को दे रहे हैं तो हमारे पर संदेह नहीं होना चाहिए हम तो जिनके साथ बरसो लरे के स्कोट में हैसे इकमाल अणसारी को भी जाकर के निमंतर इंज ग्याईगा आप भी आईए तो जब हम जिन से लडे बरसों लडे उनको दे सकते हैं तो हमारे लियालु जी और देतिष्जी भी जवालन ये उनका शमान है बेरे दिल बेंगे निमंतरन वो सकता है कि यह कारण से मैंने पत्र दिया है, वो अब्याश्टा के करण ना हमको उत्र दिय हूं। लेकिन निमंतरन केवल देने से नहीं होता है। उनको धियान में है कि मंदीर का प्रान प्रतिष्ठा 22 को हो राहा है, 24 के बाद दर्सन करने लोग जाएंगे। और मैं उनसे कहता हूं कि आप भी एक भारत्य हुरी के रान नाते, जब कभी भीहार में हम लोग कोशिस कर रहे हैं कि कोई ब्यक्ति नहों जिनके पास निमंत्रन न पोँचे, इसलिए निमंत्रन घर घर जाकर के लोग, हम तो स्वरूप पदल रहा है, हम तो पहले पढची से पढ़ा देते थे, अब तो निमंत्रन का नया नया लोग गाओं में इजाद किया थरीक्षा, जय से लोग को शर पर लेकर पूरे गाओं करते हैं, जिस तरह से लोग क्लस यात्रा करते हैं, वैसे अख़त को कलस को सर परले करके पूरे गाउं परिकमा करके दे रहा है पंदरा दिन ने हमको लगता सफता दीन के अंदर अंदर सहब के कान में और सब के पांस औरिमंत्रन पहुंच जाएगा देखिए ऐसा है भाव ही भगवान का रूप होता है भाव मिच्छन्त देविता कहा है दो भाव के लोग है एक ने राम के लिए अपने प्रान को उत्सर कर दिया एक ने राम के लिए सत्ता को त्याग कर दिया एक ने राम के लिए हर एक चीज को छोर कर उस पत्थ पर सारे संकट को गले लगाया तो उनके भाववार, एक ऐसे लोग है, जिनको आज भी विश्वास नहीं है कि राम है, और इसलिए वो यहां से लेकर के सुप्रिम कोट तक तर्क देते रहे, कि राम मीथक है, राम हुआ ही नहीं है, जो इस प्रकार की भावना से है, उसमें मैंने समझता हूँ कि हमारे कहद से हमारे मन में अफमारे स्रधा में कोई अंतर आ जाएगा, इसलिए राजनेती करने वाले व्यक्ति, के लिए तुलसी दास ने बहुत पहले कह दिया, जाकी रही भावना जैसी परभू मूरत देखा ही तिन तैसी, जिनकी जैसी भावना है, अजो द्या के लाराई को उसी जाने मंदिर जाने से किसी का इलाज हो पाएगा, कोई डक्तर, कलक्तर, इंजिनियर बन पाएगा, इसे हो, ब्यक्ति के किर्तित तुम्हें और ब्यक्तित तुम्हें अंतर उनकी आचरन से होता है, और आचरन ही प्रलक्ष्ण करता है कि ब्यक्ति बोलता क्या है और ब्यक्ति है भी क्या。 अभी गय थे पिता पुत्रमील करके बंभयी बाइठागवे, राजणितिक बाइठाग थी कोई, वहां थिद्धी बिनायक का दर्शन करने गये थे, अभी तिरूपती काyan करने गये थे, प्रवं उनका पूजा करते हैं, कल ही बक्तव दिये कि कल और हमारे यहां सुभा और साम घर में ही मंदिर है पूजा होती है, तो उनके अंदर भाक्ती है, हो सकता है, राजिति कुछ लाचारी होगी, और उनके जो लोग हैं, उससे प्रसंद होते होंगे, इसलिए अपने लोग को प्र तो देकर चर्चा करने क्या हो सकता नहीं है, जी तो ये कामेश्वर चापाल जी थे, जिन्होंने साफ कहा, कि कुछ नेतावों द्वारा, राम लाला का विरोध इस वज़ा से किया जा रहा है, चूटी उनकी राजनितिक लाचारी है, धन्यबाद, धन्यबाद सेर्ट,